अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, आज मैं आपके साथ मटन मसाला biryani की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। Biryani की रेसिपी मैंने पहले भी अपने चैनल पे शेयर की है, बट ये जो biryani है ना वो थोड़ी उससे अलग है और ये बहुत क्विक है। आपको इसके लिए बहुत ज़्यादा टाइम की ज़रूरत नहीं लगेगी और मेहनत करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो चलिए हम रेसिपी को देख लेते हैं। यहाँ पर मैंने हाफ़ के जी मटन ले लिया है। इसे अच्छे तरह से मैंने वॉश कर लिया है और पानी सारा रिमूव कर दिया है। इसमें हम अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर देंगे। टू टेबलस्पून हम अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे। साथ ही में हम हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर ऐड कर देंगे। इसमें टू टीस्पून हम रेड चिली पाउडर ऐड कर देंगे, लाल मिर्ची की पाउडर जो होता है वो। रेड चिली पाउडर ऐड करने के बाद हम इसमें three teaspoon coriander powder add कर देंगे, धनिया पाउडर ऐड कर देंगे। वन टीस्पून हम इसमें गरम मसाला पाउडर ऐड करेंगे। साथ ही में हम इसमें सॉल्ट भी ऐड कर देंगे। नमक जो है वो आप अपने टेस्ट के हिसाब से ले सकते हो। हाफ कप दही ऐड कर देंगे हम इसमें। और ये फ्राइड अनियन है जो बिलिस्ता होता है वो मैंने इसे ऐड कर दिया है। हाफ कप के करीब होगा ये। और ये वही ऑयल है जिसमें मैंने अनियन को फ्राई किया था। तो अभी हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। मिक्स हो जाने के बाद अभी हम इसमें कुछ गरम मसाले ऐड करेंगे। जैसे कि इसमें मैंने वन टीस्पून ज़ीरा लिया है, दो तेज़पत्ता है, हरी इलायची है, जो बड़ी इलायची होती है वो है, काली मिरी है और लौंग ऐड किया है मैंने, जावित्री ऐड की है। तो ये सब हम ऐड करेंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। और ये अच्छे से जब मिक्स हो जाए ना तो हम इसे मैरिनेशन में रख देंगे। हम इसे ना कम से कम फोर्टी मिनट्स और ज़्यादा से ज़्यादा हम ओवरनाइट भी रख सकते हैं। मैंने यहाँ से दो इसे दो से तीन घंटा रख दिया था और दो घंटे के बाद यहाँ पर मैंने थ्री कप राइस लिया है। ये लॉन्ग ग्रेन राइस है। हम इसे अच्छी तरह से वॉश कर लेंगे। वॉश करने के बाद हम इसे पानी में सोक करके रख देंगे हाफ एन आवर के लिए या एक हाफ एन आवर के लिए काफ़ी है, या आप उससे ज़्यादा भी रख सकते हो। यहाँ पर मैंने एक वेसल ले लिया है। इसे हम इसमें हमें ऑयल वगैरह कुछ नहीं डालना है। जो हमने मैरिनेशन तैयार किया था ना मटन का, हम उसे ऐड कर देंगे और इसे ना अभी हमें अच्छी तरह से भून लेना है। हम अच्छी तरह से भूनते जाएंगे और इसे ना ढक के पकाएंगे forty to forty five minutes के लिए।
यहाँ पर मैंने पानी रख दिया था चावलों को बॉईल करने के लिए। इसमें भी हम कुछ गरम मसाले डालेंगे। इसमें हम शाही ज़ीरा डालेंगे, सिनेमन स्टिक डालेंगे, इलायची डालेंगे। हम ये सारे मसाले हम इसमें ऐड कर देंगे और साथ ही में हम इसमें नमक अपने जितना हमने पानी लिया ना उस हिसाब से ऐड कर देंगे। और राइस हम इसमें ऐड कर देंगे जो हमने सोक करके रखा था। और इसे अच्छी तरह से हम बॉईल कर लेंगे। हमें अस्सी परसेंट ही कुक करना है, बीस परसेंट जो है वो हम इसे दम पे पकाएंगे। तो यहाँ पर हम निकाल देंगे जब हमारे राइस पक जाएंगे अस्सी परसेंट। यहाँ पर मटन भी कुक हो गया है, ये भी सॉफ्ट हो गया है फोर्टी फोर्टी फाइव मिनट्स के बाद। ये देखिए अच्छे से हमें हमारा जो मटन मसाला है वो रेडी हो गया है। तो अभी आपको जो साइड में ये ऑयल दिख रहा है ना, हम क्या करेंगे, ये जो रोगन है वो निकाल लेंगे थोड़ा सा, इसे हम बाद में यूज़ करेंगे। यहाँ पर ये केवड़ा एसेंस है, इससे खुशबू बहुत अच्छी आती है। तो यहाँ पर हम वन टेबलस्पून के करीब केवड़ा एसेंस और हाफ टी स्पून के करीब रोज़ एसेंस है वो भी ऐड करेंगे। ये दोनों डालने से आपकी Biryani में बहुत ही अच्छी खुशबू आएगी। और अभी यहाँ पर कुछ मैंने हरी मिर्ची ऐड कर दी है, साथ ही में कोतमीर और पुदीना जो है वो उसे मैंने बारीक कट कर लिया है, वो भी ऐड कर देंगे। लेमन जूस भी मैंने ऐड किया था लेकिन वो इस वीडियो में नहीं आ पाया। तो आप ये स्टेज पे हाफ टी स्पून और वन टीस्पून के करीब लेमन जूस ऐड कर सकते हो। और इन्हें हम अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर हमें जिसे दम पे रखना है वो वेसल ले लेंगे हम। तो यहाँ पर मैंने एक वेसल ले लिया है, इसमें हम थोड़ा सा रोगन जो ऑयल हमने साइड में रखा था वो ऐड कर देंगे और इसके ऊपर हम अपने चावलों की एक लेयर बिछा देंगे। तो हमें यहाँ पर बेसिकली लेयरिंग करनी है मटन और राइस की। एक लेयर हम राइस का लगाएंगे, then उसके बाद हम उसमें मटन की लेयर करेंगे। तो यहाँ पर हम अपना मटन भी डाल देंगे जो हमने कुक करके रखा था। साथ ही में हम इसमें जो बिलिस्ता हमने साइड में रखा था अनियन, ब्राउन अनियन, उसे वो थोड़ा सा हम ऊपर से डाल देंगे। और इसके साथ ही हम कोतमीर और पुदीना जो बारीक कट करके रखा था वो भी इसमें ऐड कर देंगे और चावलों की ऊपर एक और लेयर लगा देंगे। तो देखिए इस तरह से। अभी हम सेकेंड लेयरिंग भी सेम करेंगे। चावल रखना है, फिर मटन मसाला रखना है, हमें फ्राइड अनियन रखना है और then उसके ऊपर कोतमीर पुदीना आप डाल के इसके ऊपर और एक चावल की लेयर लगा देना। एंड उसके बाद हम थोड़े से इसमें फ्राइड अनियन डाल के, यहाँ पर मेरे पास ऑरेंज फूड कलर है, आप चाहो तो केसर भी ले सकते हो, मिल्क में मिला के। यहाँ पर मैंने कलर का इस्तेमाल किया और ये वही रोगन है जो हमने साइड में रखा था, ये इसमें ऐड कर देंगे। इस तरह से आप कोई कपड़ा या फॉइल की मदद से इसे ढक के इसे हम ट्वेंटी मिनट्स के लिए दम पे रख देंगे। बीस मिनट के बाद जब दम हो जाएगा, ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव मिनट्स के बाद हम इसे रिमूव कर लेंगे। मैं आपको दिखा देती हूँ, इतनी अच्छी खुशबू आ रही थी ना इस biryani में, बहुत अच्छी बनती है। आपने देखा कि बहुत ज़्यादा मेहनत की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आपको एक मैरिनेशन में ही रखना है मटन को अच्छी तरह से। ये देखिए हमारी मटन मसाला biryani रेडी हो गई है। आप देख सकते हो हमारे राइस भी कितने अच्छी तरह से खुले खुले बने हैं। और इस तरह से अगर आप biryani बनाओगे तो आपको ज़्यादा मेहनत की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आपने देखा कि आपको बहुत ज़्यादा इसमें काम करने की ज़रूरत नहीं है। ये जो जो biryani है वो बहुत जल्दी बन जाती है। आपको कुछ मसालों की ज़रूरत है, बस उतना ही आपको करना है और ये रेसिपी बन के रेडी हो जाती है। तो उम्मीद करती हूँ आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। अगर ये रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करना और साथ ही में मुझे कमेंट में भी बताना कि आपको ये biryani की रेसिपी कैसी लगी। और अगर आप चैनल पे भी फर्स्ट टाइम आए हो, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो और साथ ही में आप बेल आइकन को भी प्रेस कर सकते हो। आज के लिए इतना ही, आपको मैं मिलूँगी नेक्स्ट रेसिपी में। Thank you recipe देखने के लिए। अल्लाह हाफिज़।